घर की कुछ चीज़ों की मदद से आप अपने बेली फैट को कम कर सकते हैं, लटके हुए पेट पेट को कम कर सकते हैं, चाहे जांघ की चर्बी हो, चाहे हमारे हाथों की चर्बी हो, आप आसानी से उस चर्बी को बिल्कुल घटा सकते हैं। बढ़ता हुआ वजन हमारी पर्सनैलिटी को भी खराब करता है, वह कई रोगों का कारण बन जाता है। यदि मोटापे को कम करना चाहते हैं दोस्तों तो ये वीडियो आपके बहुत ही काम आने वाला है। मोटापे को कम करना हमारी ज़रूरत भी बन गया है। दोस्तों, हम मोटापे को कम करने के लिए जिम जाते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, हम डाइटिंग करते हैं, फिर भी हमारा वजन उतना कम नहीं होता है जितना कि हम मेहनत करते हैं। शरीर में जमी हुई चर्बी सिर्फ दूर होती है पसीने से। तो पसीने आने के लिए दोस्तों आज मैं आपको जो रेमेडी बता रही हूँ जिससे आपकी चर्बी कम हो सके, बहुत ही बढ़िया तरीका। एक चम्मच कोकोनट ऑयल लिया है, साथ ही आपको लेना है यहाँ पर वन फोर्थ चम्मच विक्स, विक्स वेपोरब लेना है दोस्तों। जब हम नारियल तेल और विक्स वेपोरब को मिक्स करके जब हम लगाते हैं दोस्तों, तो जिस जगह पर भी हम लगाते हैं उस जगह पर पसीना बहुत तेजी से आता है और पसीना आने से ही हमारे शरीर में जो जमी हुई चर्बी है बिल्कुल मोम की तरह पिघलने लगती है। और जो ये चीज़ है दोस्तों, नारियल तेल और विक्स जो हमने लिया है, विक्स वेपोरब लिया है दोस्तों, इसको आपको कहाँ पर लगाना है, अभी इसमें एक चीज़ अभी आपको और मिलाना है जो कि मैं वीडियो में बताने वाली हूँ। जहाँ जहाँ आपके शरीर में चर्बी जम गई, जैसे कि ज़्यादातर पेट में चर्बी जम जाती है, थाइज में चर्बी जम जाती है, हमारे हाथ जो होते हैं ना दोस्तों, हाथ के ऊपर बाजुओं में चर्बी जम जाती है, तो हम उसे किस तरह से पतला करें, किस तरह से ठीक करें ताकि हमारा लटका हुआ पेट भी खराब ना दिखे। एक बार इस उपाय को करके देखें दोस्तों, हंड्रेड परसेंट आपको रिजल्ट मिलेगा। तो क्या होता है दोस्तों, कई बार हम जिम जाते हैं, एक्सरसाइज कर, उसके बाद भी हमें उतना पसीना नहीं आता कि जितना पसीना हमें आना चाहिए। तो अगली चीज़ जो हम इसे इसमें डालना है दोस्तों वह है कपूर, कैम्फर। किसी भी पूजा के सामान की दुकान में मिल जाएगा। केवल दो छोटी गोली कपूर की आपको लेना। और जब कपूर को हम उस जगह पर लगाते हैं जहां पर बहुत ज़्यादा चर्बी जमी हुई है, फैट जमा हुआ है, तो उस जगह पर बहुत तेज़ी से पसीना आने लगता है। और यदि इस रेमेडी को आप एक सप्ताह भी करते हैं दोस्तों, आप खुद देखेंगे, आपको समझ में आने लगेगा कि अरे जहां पर हमारी इतनी चर्बी जमी हुई थी, पेट लटका हुआ था, बिल्कुल ही ठीक होने लगा है। तो कपूर का आप पाउडर बना लें, बहुत ही सॉफ्ट होता है, तुरंत ही हम इसे कूट सकते हैं। तो खलबत्ते में डाला है, ये देखें बहुत आसानी से कूट गया और बन गया इसका पाउडर। आप एक चम्मच यहाँ नारियल का तेल लिया है, वन फोर्थ चम्मच मैंने विक्स वेपोरब लिया है, दो कपूर की बट्टी। ये तीन चीजें हमें चाहिए दोस्तों अपने लटके हुए पेट को ठीक करने के लिए, अपने शरीर में जो चर्बी जम गई है उसे कम करने के लिए। यदि विक्स नहीं है, मान लीजिए आप बोलेंगे अरे विक्स नहीं है हमारे पास, तो कोई बात नहीं, आप नारियल तेल ले लीजिए और कपूर, ये दो चीज़ तो शायद सभी के घर में पूरे समय होती है, तो नारियल तेल और कपूर भी ले सकते हैं, परंतु विक्स वेपोरब है तो आप वो भी जरूर डालें। इसे लगाने के बाद दोस्तों आपको भरपूर काम करना है। जो भी आप काम करते हैं, आप यदि जिम जाते हैं तो जिम जाने से पहले इसे जरूर लगाएं, अपने बेली फैट पर लगाएं, अपनी थाइस पे लगाएं, अपनी बाजुओं में लगाएं और फिर जिम जाएं। बढ़िया, आप जब जिम करेंगे, एक्सरसाइज करेंगे ना दोस्तों, तो उस जगह से और भी तेज़ी से पसीना आएगा। हम जो लेडीज़ हैं जो कि घर पर रहती हैं, हम जिम नहीं जाते हैं, तो हमें क्या करना, अपने घर का रोज़ का रूटीन का काम करना है। इसे लगा लीजिए, रूटीन का काम करें। आप देखेंगे जब आप घर का काम करेंगे, इससे भी आपके शरीर में जहाँ जहाँ आपने इसे अप्लाई किया वहाँ वहाँ बहुत तेज़ी से पसीना आएगा। और इसे लगाने के बाद घर का काम करें। इससे क्या होता है दोस्तों, हीट जनरेट होती है। जब हीट जनरेट होगी तो पसीना आएगा और पसीने के माध्यम से ही चर्बी बाहर निकलेगी। तो आप घर का काम करते रहिए और इससे जो हमारे शरीर में एक्स्ट्रा चर्बी जमी है वह निकल जाएगी। आप कुछ नहीं तो यदि मॉर्निंग वॉक पे जाते हैं तो इसे लगाकर आप मॉर्निंग वॉक पर भी जा सकते हैं, इससे भी खूब तेजी से उस जगह से पसीना आएगा। यदि आप चाहें तो इसे रात को भी लगा सकते हैं, अपने बेली फैट पर लगाएं, किसी मोटे कपड़े से इसे कवर कर लें ताकि अच्छा पसीना आए और पसीने के माध्यम से ही चर्बी पिघलेगी और हमारे शरीर में जो फैट जम गया वह तेजी से कम होगा। इसके साथ ही साथ दोस्तों दो टिप्स देना चाहूँगी। दिन में जब भी पानी पिए, कोशिश करें थोड़ा गरम-गरम ही पानी पिएं ताकि शरीर में जमी हुई फैट है, चर्बी है, वह तेजी से कम हो सके। पंद्रह दिन आप इसे करके देखें, आप खुद देखेंगे आपका वजन भी कम होगा। जहाँ जहाँ बाजुओं में भी कई बार बहुत फैट जम जाता है, चर्बी जम जाती है, वहाँ भी आप लगाएं। इसलिए मैं इसे बाजुओं में अप्लाई करके दिखा रही हूँ। और साथ ही साथ दोस्तों पेट में लगाएं, अपनी थाइज में आप इसे लगाएं ताकि शरीर बिल्कुल सही रहे, हम बीमारियों से भी बच सकें। शरीर में फैट जमना अच्छा नहीं होता है, तो अभी से आप ध्यान रखेंगे तो बिल्कुल ही ठीक हो जाएगा। हल्का सा मसाज करते हुए ताकि अंदर चला जाए स्किन में बस। और अपने घर का रोज का काम करते रहें ताकि अच्छा पसीना आए और इससे शरीर में जमी हुई जहां पर आपने इसे अप्लाई किया है फैट तेजी से बर्न होगी। इस तरह से आप अपने लटके हुए पेट को ठीक कर सकते हैं, जमी हुई चर्बी को कम कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, साथ ही साथ मेरे चैनल Shikha's Kitchen को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.